हेलो ट्रेडर्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा मार्केट Analysis Video. देखते हैं ट्यूसडे के दिन मार्केट में हम कहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं और उसके पीछे उसका लॉजिक क्या होगा। मार्केट में यहाँ पे ऑलमोस्ट जो हमने सॉर्ट ऑफ यहाँ पे प्लान किया था कि शॉर्ट कवरिंग रैली भी सॉर्ट ऑफ चीज़ हो सकती है, ऑलमोस्ट मार्केट ने कुछ उसी तरह का पैटर्न फॉर्मेशन किया, मार्केट ने अच्छा खासा मूव भी दिखाया। तो देखिए मार्केट में हमने क्या डिस्कस किया था फ्राइडे के दिन की यहाँ पे इस फर्स्ट हमारा व्यू नेगेटिव की तरफ होगा। क्यों? क्योंकि मार्केट सेलिंग प्रेशर में है, तो डेफिनेटली मार्केट ऊपर गया तो फिर से ये रिट्रेसमेंट आ सकता है। फिर उसके बाद मार्केट डिसाइड करेगा ऊपर जाना है या फिर नीचे आना है। नीचे आएगा तो ये ट्रेंड कंटिन्यूशन होगा, ऊपर जाएगा तो उस केस में यहाँ पे ये अपसाइड रैली पकड़ने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर अभी अभी भी आप देखते हो, मैंने कल फिबो का आपको एक्सप्लेन लाइक एग्जांपल लेकर आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी। अभी भी जब मार्केट यहाँ पे रिट्रेस हो रहा है, राइट, ये कुछ इतना बड़ा रिट्रेसमेंट नहीं है जहाँ से फॉल आया है इस लेवल से, अगर इस लेवल में ड्रॉ करता हूँ मार्केट फर्स्ट आपका कहाँ कहाँ तक जाएगा 0.238, उसके बाद 0.32, उसके बाद 0.5। एक बार 0.5 क्रॉस कर दिया ना, उसके बाद हम बोल सकते हैं कि हाँ यहाँ पे अभी बायर स्ट्रांग होना शुरू हो चुके हैं, हो गए हैं नहीं, स्ट्रांग होने शुरू हो चुके हैं। एक बार 0.618 लेवल को क्रॉस कर देगा, उसके बाद कंफर्मेशन हो जाएगा कि हाँ बायर्स है, बायर स्ट्रांग भी है, यानी यहाँ पे वो अच्छी खासी यहाँ पे हमें लीड भी दिखा रहे हैं, मतलब स्ट्रांगनेस दिखा रहे हैं, तो हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। तो अभी देखिए बाइंग का लेवल अभी भी थोड़ा दूर है, ऐसा नहीं कि हम स्ट्रॉन्ग बाइंग करेंगे। स्ट्रॉन्ग बाइंग हमारा आएगा 43,600 लेवल अप्रॉक्स। जब उसके ऊपर सस्टेन होना लगेगा मार्केट, तब हम बोल सकते हैं मार्केट चलो अच्छा खासा अभी bank nifty पॉजिटिव हो चुका है, तो हम बाइंग के लिए एग्रेसिव होंगे। लेकिन जब भी अब यहाँ पे सेलिंग का मोमेंटम आता है, हमें सेलिंग की तरफ डेफिनेटली व्यू रखना है। दूसरा अगर आप देखते हो मार्केट में यहाँ पे अपसाइड की जो रैली है, मार्केट थोड़ा स्ट्रगल कर रहा है डेफिनेटली, क्योंकि इतना सेलिंग आया तो बाइंग, मैंने बोला कि बहुत बड़े बाइंग के लिए आपको कभी बैठना नहीं मार्केट में, यहाँ पे हल्का फुल्का बाइंग आएगी, उसी को आपको एंजॉय करना है। तो मॉर्निंग में समवेयर लाइक इस लेवल के आसपास हमने बाइंग का ट्रेड लिया था बीस रुपये के स्टॉप लॉस के साथ, उसके अगेंस्ट अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट भी मिला है। ओके, समवेयर लाइक जब मार्केट फोर्टी थाउजेंड के आसपास आया था या इस पॉइंट के आसपास, तब मैंने बोला था ऑलमोस्ट फुल प्रॉफिट बुक कर लो, क्योंकि मार्केट रिट्रेसमेंट के लिए जाएगा, क्योंकि बॉटम से निकला है तो डेफिनेटली एक रिट्रेसमेंट पेंडिंग है, एक रिट्रेसमेंट आएगी, उसके बाद फिर से ये ट्रेंड कंटिन्यू हो सकता है। एक्जैक्टली मार्केट ने वैसे ही किया, अभी क्लोजिंग दी इसने पॉजिटिव, तो सब रिटेलर्स का क्या रहेगा कि मार्केट जाने वाला ऊपर, बस इसी व्यू को हमें ध्यान में रखते हुए कल का ट्रेड प्लान करना है। देखिए ये बाइंग देखते हुए हर एक रिटेलर यही सोचेगा कि मार्केट जाने वाला है पॉजिटिव, चलो चले कल कॉल बाय कर ले। उसी वे आपको बेसिकली यहाँ पे थोड़ा उल्टा सोचना पड़ेगा। एक, आपको बाइंग करना है, मार्केट को प्रूव करना पड़ेगा। किस तरह मार्केट प्रूव करेगा, इधर मार्केट यहाँ पे साइडवेज जाएगा, उसके बाद ये third forty three thousand one hundred one twenty का लेवल ब्रेकआउट करेगा, या फिर इस मोमेंटम में भी अगर मॉर्निंग में निकलता है तो स्कैल्पिंग के ट्रेड हिसाब से रख सकते हैं। फिर forty three thousand four hundred के अप्रॉक्स हमारा टारगेट होगा ऑन the higher side, उसके बाद आएगा forty three thousand six hundred. Okay, ये हमारा बाइंग साइड टारगेट आएगा अगर मार्केट इस पैटर्न को फॉलो करता है।
दूसरा, अगर मार्केट मॉर्निंग में ही निकल जाता है और आपके हाथ में आता नहीं है, let it go up, in level के आसपास आपको कहीं भी, भी सेलिंग का अपॉर्चुनिटी मिलता है, आप यहाँ पे सेलिंग का भी देख सकते हो। क्यों? मार्केट बॉटम से स्ट्रेच हो रहा है, मार्केट एक नेगेटिव ट्रेंड में, तो डेफिनेटली सेलर्स फिर से एक बार ट्राई जरूर करने वाले हैं और वो मोमेंटम फास्ट ही रहेगा। ओके, तो उसके हिसाब से हम प्लान कर सकते हैं। या फिर दूसरा, ये बाइंग मोमेंटम देख के सब लोग कल कॉल के लिए सोचेंगे और मार्केट फिर यहाँ पे धीरे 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 करते हुए नीचे आएगा, फिर एक लेवल बना के गिर जाएगा। तो इस लेवल बनाने के बाद जब वो गिरने की कोशिश करेगा उस वक्त हम यहाँ पे अच्छा खासा पुट में ट्रेड ले सकते हैं। जब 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 ये नीचे धीरे धीरे आ रहा है तब ये सिर्फ कॉल राइटर्स को ट्रैप कर रहा है, सॉरी कॉल बायर्स को ट्रैप कर रहा है, राइटर्स को नहीं, कॉल बायर्स को। तो कॉल जो लोग खरीद रहे उनको ट्रैपिंग करते हुए मार्केट नीचे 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 लेके जा रहा है। कुछ लोग एवरेज करते रहेंगे, कुछ लोग स्टॉक ट्रेड को काटते रहेंगे, जो कुछ उनका है डेफिनेटली डजेंट मैटर। लेकिन बेसिकली यहाँ पे कॉल बायर्स फिर लॉस करना शुरू करेंगे, उसके बाद मार्केट थोड़ा टाइम पास करेगा, साइडवेज जाएगा। इस वक्त होगा एक्चुअल कॉल बायर्स जो रियल वाले बड़े वाले होते हैं एंड पुट बायर्स आप बोल सकते हो, या फिर कॉल राइटर्स पुट राइटर्स जो आपको बोलना है। किसी भी आप बायर्स को पकड़ लो, सेलर्स को पकड़ लो, दोनों साइड एक बड़ी पार्टी होती है, तो उनमें फाइट शुरू हो जाएगा। एंड उस केस में अगर फिर भी पुट बायर जीतते हैं और वो लोग निकाल लेते हैं मार्केट में, उस केस में हम यहाँ पे अच्छा खासा पुट में एंट्री कर सकते हैं। बहुत ही बड़े यहाँ पे बाइंग मोमेंटम मिलेगा पुट साइड में अगर ये सिचुएशन फॉलोअप होती है तो। ओके, सेकेंडली कुछ न्यूज़ भी आने वाले फ्रॉम द यूएस साइड, तो आपको अगर आप न्यूज़ देखते हो, जैसे मैं डेफिनेटली न्यूज़ को फॉलो नहीं करता हूँ क्योंकि न्यूज़ कुछ भी हो वो मार्केट प्राइस ही मूव करने वाला है, तो प्राइस को फोकस करते हुए मैं ट्रेड करता हूँ। तो कुछ न्यूज़ है इंपॉर्टेंट, तो आपको बस वो ध्यान में रखने की न्यूज़ है, तो न्यूज़ के वक्त थोड़ा आपको संभल के ट्रेड करना या फिर ट्रेड करना ही नहीं, आपको बस शांत बैठना है, लेट द न्यूज़ कम, वो जो इम्पैक्ट है वो आने दीजिए। उसके बाद जब मार्केट 10-15 मिनट बाद स्टेबल हो जाएगा तो जो कुछ मोमेंटम आपको दिख रहा है उसके बेसिस पे आप डिसाइड कर सकते हो। ओके, डाउन साइड अगर निकलता है forty two thousand eight hundred, eight hundred twenty इस लेवल के नीचे निकलता है, तो इसके लिए forty two thousand five hundred fifty से लेके फोर्टी फाइव थाउजेंड ये जो राउंड फिगर है इस लेवल के आसपास इसका सपोर्ट आता है ऑन द डाउनवर्ड साइड, वो भी निकलता है तो इसके बाद आएगा forty two thousand one hundred जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये फिलहाल का स्विंग लो है। जब भी मार्केट इस लेवल को निकालेगा एक बहुत बड़े सेलिंग मोमेंटम आने वाला है, तो उसके लिए भी वेट करेंगे, ऐसा नहीं कि अभी से पुट बाय करना शुरू करेंगे। देखिए हर एक वक्त लाइक कुछ भी आप, आपको ऑप्शन बाय करना है, सेल करना है, उसके लिए आपको टाइमिंग का यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंस रखना पड़ता है क्योंकि ऑप्शन में होता है डीके। अगर आपको डीके से बचना है तो आपको ऑप्शन को राइट मोमेंट पे ही उठाना है। लोग बोलते हैं कि मार्केट में टाइमिंग कोई कर नहीं सकता, definitely you can not exactly predict, लेकिन अगर आप यहाँ पे पुट लेके बैठ गए या फिर यहाँ पे पुट लेके बैठ गए, डेफिनेटली आपका टाइमिंग गलत है। लेकिन जब आप इस एरिया में पुट खरीदोगे, नॉट एग्जैक्टली जब मोमेंटम शुरू हुआ, लेकिन इस, इस एरिया के आसपास जब मोमेंटम होने से पंद्रह मिनट पहले, एक घंटा पहले, दैट इज़ ओके, उतने मोमेंटम में आपको इतना डीके का इशू नहीं होगा। लेकिन अगर आप पकड़ के बैठो एक दो दिन, तो डेफिनेटली आपको बहुत बड़े यहाँ पे लॉस उठाना पड़ सकता है because of time decay. तो वो आपको टाइमिंग इतना एग्जैक्ट नहीं हो सकता, लेकिन अप्रॉक्सीमेट आप ज़रूर वहाँ पे प्राइस एक्शन का हेल्प करके कर सकते हो। जैसे हमने यहाँ पे पुट लिया था before exactly the market fall. अभी ये विथ सम एक्सपीरियंस आ जाएगा, कभी कभी मार्केट आपके फेवर में काम कर जाता है तो वो भी आपके लिए अच्छी चीज़ होती है। Not necessary कि इसके लिए कोई एग्जैक्ट सेटअप है या फिर किसी को आता ही है हर बार पकड़ना, नहीं, कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। ये बस आपकी प्रोबेबिलिटी, आपका सेटअप है, वो बना, आपने ट्रेड लिया और मार्केट आपको कभी कभी रिवॉर्ड कर देगा। तो इस हिसाब से आपको मार्केट को हमेशा देखना है। ओके, ये रहा आपके bank nifty, बहुत वीडियो स्ट्रेच हो रहा है तो हम थोड़ा भी यहाँ पे शॉर्ट कर देंगे, ठीक है। ये आपके लिए bank nifty के लिए, देखिए निफ्टी के लिए भी सेम चीज़ है, लेकिन निफ्टी के अगर आप देखते हो यहाँ पे एक शॉर्ट ऑफ एक लाइन बनी है, राइट। ये लाइन क्या काम करे, रेजिस्टेंस का। मार्केट इसके ऊपर निकल नहीं पा रहा, गिरता जरूर है, वापस ऊपर आता है, लेकिन इसी लेवल के आसपास आके स्लो हो जाता है, राइट। यहाँ से एक फास्ट बाइंग मोमेंटम आई, स्लो हो गया, फिर फास्ट बाइंग मोमेंटम स्लो हो गया, राइट। इसका मतलब क्या, ये लेवल ऑफ रेजिस्टेंस है, तो मार्केट अभी ऊपर जाएगा, इस लेवल के आसपास ये रेजिस्टेंस फेस करने वाला है। तो निफ्टी अगर यहाँ से कुछ सेलिंग का मोमेंटम दिखाता है तो बहुत अच्छा यहाँ पे ट्रेड मिल सकता है। या फिर दूसरा, जैसे हमने bank nifty में प्लान किया था, अगर बाइंग करनी है निफ्टी को साइडवेज जाने दीजिए, उसके बाद अगर ब्रेकआउट आता है तो बाइंग हो सकती है। तीसरा, अगर आपको मॉर्निंग में मार्केट ऊपर निकल जाता है, आपको ट्रेड नहीं मिलता, इसको ऊपर जाने दीजिए, ये जो लेवल है इस लेवल के आसपास इसको फिर से रेजिस्टेंस है, इस लेवल के आसपास हम यहाँ पे इसको सेलिंग के लिए डेफिनेटली इसको देख सकते हैं। तो अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे इजीली प्लान आउट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ से आप कुछ ट्रेंड लाइन मिलोगे तो आपको इसी लेवल के आसपास कुछ सेलिंग को मिल जाएगा। अगर आप अच्छे प्राइस एक्शन ट्रेडर हो तो आपको इसी जोन के आसपास कुछ सेलिंग का मोमेंटम दिखता है, कुछ सेटअप बनता है, उसके बेसिस पे आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो। अभी भी हमारा व्यू नेगेटिव साइड ही है, ओके। जो मेन फोकस है, जो मेन एग्रेशन होगा वो हमारा सेलिंग साइड ही होगा। अगर मार्केट अच्छा खासा ऊपर निकलता है, सस्टेन करता है, डेफिनेटली हम पॉजिटिव व्यू रखेंगे। जैसे आज bank nifty रिकवर कर रहा था तो हमने पॉजिटिव व्यू रखा। तो मार्केट को देख के, मार्केट का सेंटिमेंट देख के हमें प्लान करना होता है कि हमें लेना क्या है, हमें किस व्यू में, डायरेक्शन में ट्रेड रखना है। ना कि मैं सोच के आया था पुट में लेना है तो भले कुछ भी हो, मार्केट सौ टक्का ऊपर जाए मैं सेल ही करूँगा। तो इस व्यू को लेके आप नहीं चलो, नहीं चल सकते मार्केट में। जैसे मार्केट बिहेव कर रहा है, जो मोमेंटम दिखा रहा है, जो सेंटिमेंट दिखा रहा है, उसी को बस आपको फॉलो करना है। डेफिनेटली मार्केट आपको रिवॉर्ड देगा। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, कुछ पॉइंट्स आपको मैं नया बोल पाया या फिर कुछ पॉइंट आप समझ पाए, तो definitely make sure to like the video, friends and family का शेयर करना मत भूलिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you so much for watching.